नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद ठाकुर और आप देख रहे हैं smart product cafe YouTube channel. दोस्तों आज इस वीडियो में हम unboxing और रिव्यू करेंगे बजाज के इस ग्रिल microwave oven की। इसका मॉडल नंबर है 2005 ETB। ये हमें भेजा है सक्सेस इलेक्ट्रॉनिक्स ने, जिनका शोरूम है चाकन पुणे में। यदि आप पुणे के आसपास हैं तो इस शोरूम को विजिट कर सकते हैं। आज इस वीडियो में मैं आपको बजाज के इस ग्रिल microwave oven का price, features, warranty, accessories, controls और यूजेस के बारे में डिटेल में बताऊंगा। यदि आप एक माइक्रोवेव ओवन लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके और आप अपने लिए एक best grill microwave oven select कर सकें। और यदि चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें। इस चैनल पर मैं होम अप्लायंसेज और kitchen appliances related review and updates लेकर आता रहता हूं। और यदि ये वीडियो देखने के बाद आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें। तो चलिए दोस्तों फिर शुरू करते हैं। दोस्तों माइक्रोवेव ओवन में एक मैग्नेट्रॉन लगा होता है जो ओवन के अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव छोड़ता है, जिसकी वजह से आपका खाना पक जाता है। माइक्रोवेव ओवन तीन टाइप के होते हैं, solo microwave oven, grill microwave oven और कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन। जिस माइक्रोवेव ओवन में मैग्नेट्रॉन के साथ साथ हीटिंग कॉइल होती है उसको कहते हैं ग्रिल माइक्रोवेव ओवन। और यह है बजाज का 2005 etb grill microwave oven, जिसमें आपको कुछ इस तरीके का बॉक्स देखने को मिल जाता है। आइए देखते हैं इस बॉक्स में आपको क्या क्या देखने को मिल जाता है। दोस्तों इस ग्रिल माइक्रोवेव ओवन के बॉक्स में आपको एक ये oven, grill tray, one plate, warranty card और मैनुअल का इंस्ट्रक्शन देखने को मिल जाता है। तो ये सारा सामान मिलता है आपको बजाज के इस ग्रिल माइक्रोवेव ओवन के बॉक्स में। अब बात करते हैं इस माइक्रोवेव ओवन के ओवरव्यू की। तो ये ग्रिल माइक्रोवेव ओवन है जिसकी कैपेसिटी है 20 लीटर की, जो सूटेबल होती है 2 to 3 person. Power output मिल जाता है 800 वाट का और इस ओवन में आपको 1 ईयर वारंटी ऑन प्रोडक्ट और मैग्नेट्रॉन मिल जाती है। ग्रिल माइक्रोवेव ओवन की हेल्प से आप reheating, defrosting, limited cooking, grilling, toasting और रोस्टिंग जैसे सभी काम बड़ी आसानी से और बड़ी ही जल्दी कर सकते हैं। वहीं बात करूं फीचर्स की तो बजाज के इस ग्रिल माइक्रोवेव ओवन में आपको jog dial, child lock, 9 auto cook menu, electronic controls, multi different power level for different cookings और 60 मिनट टाइमर जैसे मेन और इम्पोर्टेंट फीचर्स मिल जाते हैं। आइए इस ओवन के कंट्रोल्स को थोड़ा डिटेल में बात करते हैं। दोस्तों इस माइक्रोवेव ओवन में आपको ब्लैक ग्लास डोर मिल जाता है, साथ साथ ये वाइट कलर का हैंडल मिल जाता है जिससे आप इसको ओपन और क्लोज कर सकते हैं। इसमें आपको ये बजाज की ब्रांडिंग और ये मॉडल नंबर मिल जाता है। इस ओवन के गेट को खोल के दिखा देता हूँ। यह है इसका ओवन चैम्बर, इसकी कैपेसिटी है 20 लीटर की। साथ ही साथ इसमें आपको डिजिटल डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। दोस्तों मैं इसको अब इसके कंट्रोल्स बताता हूँ। ऐसा बोला जाता है कि माइक्रोवेव ओवन को खाली नहीं चलाना चाहिए, तो इसलिए मैं इसमें 2 पटेटो रख देता हूँ ताकि कोई इशू ना आए।
अब मैं आपको इसके कंट्रोल्स के बारे में बताता हूँ। सबसे पहले सपोज आपको कोई चीज़ रीहीट करनी है या फिर थोड़ी सी गर्म करनी है तो ये स्टार्ट का बटन होता है। जैसे ही आप इसको दबाएंगे ये 30 सेकंड के लिए ऑटो ऑन हो जाता है। ये 30 सेकंड के लिए ऑन हो गया माइक्रोवेव ओवन। इसकी जो वेव है वो निकलना शुरू हो गई। तो अभी हमें ये ऑन नहीं करना है तो इसलिए मैं इसको स्टॉप कर देता हूँ। सबसे पहले आपका बटन आता है पावर का, जिससे आप इसमें 5 लेवल पावर के सेट कर सकते हैं। सबसे पहली बार आप इसको दबाएंगे तो ये 100%, 80%, 60%, 40%, 20% और ये 0। नॉर्मली ज़्यादातर ये 100% पे यूज़ किया जाता है। डिपेंड करता है आप क्या डिश बना रहे हैं या फिर कौन सा जो व्यंजन है खाने का बना रहे हैं। दूसरा बटन आता है ग्रिल का। जब आप ग्रिल को प्रेस करेंगे तो यहाँ से ये आपका टाइम सेट करेंगे, जितना टाइम सेट करेंगे और आप इसमें जो आपको ग्रिल ट्रे मिलती है उसका यूज़ करके इसको ऑन कर देंगे तो इसके ऊपर के जो हीटर हैं वो ऑन हो जाते हैं। इसको मैं स्टॉप कर देता हूँ। तीसरा बटन आपको मिलता है कॉम्बो का। कॉम्बो बोले तो इसमें आपका ग्रिल और माइक्रोवेव दोनों एक साथ स्टार्ट हो जाते हैं। यदि आप इसको दबाएंगे तो पहला एक कॉम्बिनेशन 1 और कॉम्बिनेशन 2, इसमें दो कॉम्बिनेशन मिल जाते हैं जिसमें माइक्रोवेव ओवन जो है वो स्टार्ट होता है, बंद होता है और जो इसकी ग्रिल है वो भी ऑन हो जाती हैं। तो ये डिपेंड करता है आप कौन सी डिश बना रहे हैं उसके हिसाब से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। चौथा बटन आता है ये वेट एडजस्ट का। वेट एडजस्ट कब काम आते हैं? देखिए इसमें आपको 9 ऑटो कुक मेनू मिलते हैं। ये 9 ऑटो कुक मेनू यहाँ पे लिखे हुए हैं। पहला है मिल्क और कॉफ़ी, दूसरा है राइस, तीसरा है बगेटी, चौथा है potato, auto reheat, fish, chicken, meat, mutton और स्क्रू मीट। मतलब जो आप स्क्रू पे लगाते हैं, जैसे कबाब वबाब बनाना हो आपको, उसके लिए कहते हैं। तो जो भी आप ऑटो कुक इसमें मेनू यूज़ करेंगे, सपोज़ आपको राइस बनाना है तो राइस आप इसके अंदर रखेंगे, इसके अंदर आप राइस रखेंगे। राइस रखने के बाद इसमें मेनू सेलेक्ट करेंगे। जैसे राइस है दूसरे नंबर पे, तो आप दूसरे नंबर पे इसको सेट करके वेट से दबाएंगे तो पहला इसने लिया 150 ग्राम, दूसरा जो आप लेंगे 300 ग्राम। सपोज आपको 300 ग्राम, आपको लगा 300 ग्राम राइस है, आप इसको जैसे ही ऑन करेंगे तो इसने 24 मिनट ऑटोमेटिक ले लिया, यानी 24 मिनट में आपके राइस तैयार हो जाएंगे। मैं इसको स्टॉप कर देता हूँ। सपोज आपको चिकन बनाना है तो चिकन है 1 2 3 4 5 6 7, 7 नंबर पे, तो आप इस डायल से 7 सेट करेंगे। 7 सेट करने के बाद आप ये वेट एडजस्ट दबाएंगे ये इसमें 800 ग्राम, अगर 800 ग्राम आपका चिकन है तो आप इसमें इसको ऑन कर देंगे। उसके हिसाब से इसने 33 मिनट ले लिया, यानी 33 मिनट में आपका चिकन तैयार हो जाएगा। मैं इसको स्टॉप कर देता हूँ। इसके बाद ये बटन है वेट डिफ्रॉस्ट का, यानी सपोज़ आपके पास कोई फ्रोज़न मीट है वो आपको डिफ्रॉस्ट करना है, लेकिन आपको ये नहीं पता कि इसमें कितना टाइम लगेगा, तो आप डिफ्रॉस्ट बटन जैसे ही दबाएंगे तो ये टाइम लेगा कि कितना कितना वेट है उसका। 100 ग्राम, 100 ग्राम से आप इसको आगे बढ़ा सकते हैं, 200 ग्राम, 300 ग्राम, 400 ग्राम, जितना भी करना हो आप इसको स्टार्ट करके इसको ऑन कर देंगे तो आपका जो फ्रोजन मीट है वो डिफ्रॉस्ट हो जाएगा। उसके बाद आता है किचन टाइमर, ये बेसिकली एक टाइमर ही है। इसके बाद आता है क्लॉक। क्लॉक का बटन दबा के आप इसमें क्लॉक सेट कर सकते हैं, जैसे अभी इसमें 6:11 हो रहे हैं। तीसरा आता है ये आप स्टॉप और कैंसिल का, जिससे मैं बार बार आपको दिखाई रहा हूँ कि इससे कैसे कैंसिल कर सकते हैं। और यदि इसमें आपको चाइल्ड लॉक का भी फीचर मिल जाता है, यदि आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो जो आप चाहते हैं कि इसको ना छेड़ें और इसमें कोई दिक्कत ना आए, तो आप इस बटन का भी यूज़ कर सकते हैं। आप इसको दबा के प्रेस करेंगे तो ये एक साउंड आएगी, यानी आपका ये जो किसका कीपैड है वो पूरा लॉक हो गया। आप इसमें कोई भी बटन दबाएंगे कोई भी काम नहीं करेगा, इसका चाइल्ड लॉक एक्टिवेट हो गया है। दोबारा आपको चाइल्ड लॉक हटाना है तो आप इसको प्रेस करके रखिए तो ये चाइल्ड लॉक हट गया। तो ये सारे कंट्रोल्स आपको इसके अंदर मिल जाते हैं। ये 9 ऑटो कुक मेनू मिल जाते हैं और ये है जॉग डायल। तो ये कुछ मिलता है आपको इस बजाज के 2005 ETB grill microwave oven में।
अब बात करते हैं इस ग्रिल माइक्रोवेव ओवन के प्राइस की, तो इसका प्राइस है 6500 के आसपास। दोस्तों बात करते हैं कंक्लूजन की और आता है सबसे इंपॉर्टेंट सवाल कि क्या आपको बजाज के इस ग्रिल माइक्रोवेव ओवन को लेना चाहिए या नहीं। तो दोस्तों यदि आप कम बजट में एक अच्छी क्वालिटी का ग्रिल माइक्रोवेव ओवन लेना चाहते हैं जो चलाने में भी आसान हो और आपका खाना जल्दी से बना दे, तो आप इस ग्रिल माइक्रोवेव ओवन को ले सकते हैं। यदि आप ऑनलाइन लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां क्लिक कर कर आप इसको ले सकते हैं। वहीं यदि आप आफ्टर मार्केट से लेना चाहते हैं और पूना के आसपास हैं तो आप सक्सेस इलेक्ट्रॉनिक्स से इसको ले सकते हैं। स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल कीजिए, विद इन 24 आवर्स ये प्रोडक्ट आपको डिलीवर हो जाएगा। और यदि आपको इस ओवन से रिलेटेड कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट में लिखकर मेरे से पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि ये वीडियो आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। मैं ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो चैनल पर अक्सर लाता रहता हूँ। तो दोस्तों खुश रहें, स्वस्थ रहें, नमस्कार।